Welcome back to another video guys, the automobile expert. मैं हूं नितेश और आज न्यूज़ आ रही है Tata Motors की तरफ से। Tata Motors देश की सबसे सस्ती electric car Tata Tiago EV को लॉन्च करने वाली है। इस गाड़ी की शोकेस डेट भी सामने आ गई है। जल्दी इस गाड़ी को भारतीय मार्केट में लॉन्च कर दिया जाएगा। माना जा रहा है कि इस गाड़ी में टाटा tigor EV के जैसे ही पावर ट्रेन हमें देखने को मिलेगी। कीमत की बात करें तो इस गाड़ी की कीमत 10 लाख रुपए से कम रखी जाएगी। Tata Tiago EV को पहली बार ऑटो एक्सपो 2018 में शोकेस किया गया था। वहीं इसे 2020 में भारतीय बाजार में लाने की उम्मीद थी, लेकिन इसकी launching date को टाल दिया गया। लेकिन कंपनी ने इसकी जगह Tata Nexon EV, Nexon Max EV और टाटा tigor EV को भारतीय बाजार में लॉन्च किया। अब Tata Tiago EV को भी लॉन्च करने के लिए कंपनी पूरी तरीके से तैयार है। Tata Tiago EV में हमें 26 किलोवाट का बैटरी पैक देखने को मिलेगा, जो कि इस गाड़ी को अच्छी रेंज प्रदान करेगा। बाजार में नेक्सॉन ईवी को मिली अच्छी सफलता के बाद कंपनी अपनी अन्य कारों को भी ईवी सेगमेंट में लॉन्च करने को लेकर पूरी तरीके से तैयार है। अगले पाँच साल में कंपनी 10 नए इलेक्ट्रिक मॉडल को बाजार में लाने के लिए तैयार कर रही है। Tata Motors की तरफ से मिली जानकारी के अनुसार इस गाड़ी को 28 सितंबर 2022 में शोकेस किया जाएगा और इसके बाद जल्द इस गाड़ी को इस फेस्टिव सीजन से पहले पहले लॉन्च कर दिया जाएगा। फेस्टिव सीजन में चलती सेल्स के चलते इस गाड़ी को जल्द ही बाजार में लाने की Tata Motors तैयारी कर रहा है। अगर आपको हमारी ये वीडियो थोड़ी भी इन्फॉर्मेटिव लगी हो तो हमारी इस वीडियो को लाइक करें, साथ ही हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें और बेल आइकन को प्रेस करें जिससे आने वाली वीडियो के नोटिफिकेशन हमें मिल सके।